चार महीने से पूरे बॉलीवुड के मुंह में दही जमी हुई थी। हम लोग इनके हाथ पैर जोड़ रहे थे, जनता इन्हें ट्वीट कर करके रिक्वेस्ट कर रही थी, अक्षय जी प्लीज़ कुछ बोलिए, Salman Khan प्लीज़ कुछ बोलिए, Shah Rukh Khan जी कुछ बोलिए। अगर हम देखें तो Sushant Singh राजपूत सलमान Shah Rukh Khan को बहुत मानते थे, उन्होंने स्टेज पे माना भी है। जनता ने अपील करी Shah Rukh Khan आप प्लीज़, आप तो कम से कम इनिशिएटिव लीजिए, आप तो फ्रंट पे आइए। किसी ने कुछ इसमें अपने पहल नहीं करी आवाज़ उठाने की। आज चार महीने बाद अचानक से इनको समझ आता है कि इनकी जो प्राइवेसी है उसमें दखल दी जा रही है, इनके खिलाफ साजिश की जा रही है, इन्हें सबको क्रिमिनल माना जा रहा है। अरे बात क्रिमिनल मानने की नहीं है, हम नहीं कह रहे आप क्रिमिनल हो, हम ये कह रहे हैं भाई अब हम आपकी फिल्में नहीं देखना चाहते, अब हमारा आपसे मन भर चुका है। अब आप एक चीज़ सोचिए, कुछ दिन पहले अक्षय जी एक वीडियो डालते हैं और वीडियो डाल के कहते हैं जी प्लीज़ मुझे हमें माफ़ कर दीजिए, हमसे कुछ गलती हुई है, लेकिन आपने हमको बनाया है। बिल्कुल आप नहीं भी कहोगे तब भी हमें पता है हमने आपको बनाया है। आपको फर्श से अर्श तक जो है जनता ने पहुंचाया और जनता जनार्दन है, जनता सर्वोपरि है। लेकिन अब आप एक चीज़ देखिए, अभी चार दिन पहले आप हमारे हाथ पैर जोड़ रहे थे वीडियो बना के कि भाई मैं बड़े दुखी मन से वीडियो बना रहा हूँ, आज आप भी उसमें शामिल है चौंतीस प्रोड्यूसर्स में कि हमारे साथ बड़ा गलत हो रहा है। अरे काहे की प्राइवेसी? आप एक बार बताइए, वो बॉलीवुड जो जिम करते में वीडियो बना के डालता है कि हम जिम कर रहे हैं, एक्सरसाइज करते में, खाना बनाते में, हर चीज़ की वीडियो बना के फोटो बना के डालता है। अगर हम संजय दत्त जी की बात करें, अपनी फिल्म में खुद बोलते हैं मैं तीन सौ चालीस महिलाओं के साथ मेरे रिलेशन रह चुके हैं, संबंध रह चुके हैं। कपिल शर्मा जी उन्हें बड़ा अप्रिशिएट करते हैं, कपिल शर्मा शो में आगे कहते हैं पाजी आप बहुत ग्रेट हो, आप तो बड़े महान हो। तो संजय दत्त जी कहते हैं हाँ अभी तो ये कंटिन्यू रहेगा। यानी अब ऐसी ऐसी बातें आप खुद एक्सेप्ट करते हो पर्दे पे आके, हमारे सामने स्टेज पे आके बड़े बड़े, तब आपकी प्राइवेसी पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। आज जरा सा आपसे सवाल कर दिया तो प्राइवेसी आपकी दिक्कत में आ गई है। और एक सबसे बड़ी बात यह, जनता आपकी कोई प्राइवेसी में कुछ नहीं चाहती, आप बहुत प्राइवेसी मेंटेन रखिए, वैसे तो आप रखते नहीं हैं। जनता का सिर्फ इतना कहना था भाई एक बॉलीवुड में इतने साल पहले अगर हम देखें, I am with you Sanju, I am with you Sanju, चाहे संजय Akshay Kumar हो, चाहे Ajay Devgn हो, चाहे Salman Khan हो, चाहे और भी जितने बड़े एक्टर हैं, सैफ अली खान हो, सब ऐसा पर्चा लेके हाथ में I am with you Sanju, जबकि संजय दत्त पे टाडा लगा था, उन पे देशद्रोह का मुकदमा था, उसके बाद भी I am with you Sanju. हमने आपसे अपील करी, हमने बोला देखिए जी हम आपको बहुत मानते हैं, आप एक बॉलीवुड के करता धरता हैं, आपने तीस तीस साल बॉलीवुड में दिए, कम से कम एक आवाज़ उठाइए, और आवाज़ भी मत उठाइए, आप बस इतनी अपील कर दीजिए कि इसमें सीबीआई जांच हो। हम तो ये भी नहीं कह रहे थे आपसे कि आप बोलिए कि रिया चक्रवर्ती मर्डरर है या उसने मर्डर करा इसने मर्डर करा, नहीं, हमने आपसे बोला भाई आप एक अपील कीजिए कि भाई सीबीआई मांग होनी चाहिए, इसमें सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए, आपने वो भी नहीं करा। उसके बाद भी आज अचानक से चार महीने बाद को आपको समझ आता है कि आपके साथ कुछ ऐसा हो रहा है क्योंकि आपकी मूवीज फ्लॉप होनी शुरू हो गई हैं। भाई सिंपल सी बात है, आप बोलते हैं जनता ने आपको बनाया, हम तो खुद कह रहे हैं फर्श से अर्श तक हमने ही आपको पहुंचाया, अब हमारा मन भर गया आपसे। अब इसमें कोर्ट क्या करेगी? आप Delhi High Court में जाके अपील कर भी देंगे, चलिए आप अपील कर दीजिए, मैं कह रहा हूँ आप केस भी जीत जाइए, हो सकता है आप आर भारत के खिलाफ केस जीत जाएं, हो सकता है आप किसी भी न्यूज़ चैनल के खिलाफ जो भी अपील आप करेंगे उसमें जीत जाएं, कोई बात नहीं। लेकिन जो बॉयकॉट है उसका तो हक हमको है, जनता को, उसमें तो कोर्ट ये नहीं कह सकती ज़बरदस्ती आप Akshay Kumar की लक्ष्मी बॉम्ब देखिए या आप Salman Khan की दबंग थ्री देखिए या कोई टाइगर जिंदा है फोर देखिए, हमारी मर्जी।
भाई अब हम, हमने आपको 30 साल देखा, हमारा मन भर गया, अब हमें आपको नहीं देखना, बात खत्म। इसमें ना तो कोर्ट कोई इन्वॉल्वमेंट दे सकती है, ना आप कोई ज़बरदस्ती हमें अपनी फिल्में दिखा सकते हैं। ये तो अब आप कोर्ट जाइए, जहाँ भी जाना है जाइए। और इसमें पहले इतने साल से हम देखते हैं कोई भी देश में इशू होता है, चाहे वो रेप केस हो, चाहे पॉलिटिकल कोई, कोई भी इशू होता है, तो इसमें न्यूज़ चैनल अपनी आवाज़ उठाते आए, कभी भी किसी की प्राइवेसी में कोई दिक्कत नहीं हुई। आज इनको अचानक से बॉलीवुड पर बात आ गई तो इनकी प्राइवेसी में बड़ी प्रॉब्लम हो गई और इनको लग रहा है कि हम क्रिमिनल बता दें। हमें इनको उद्धव ठाकरे को सबक सिखाना पड़ेगा, महाराष्ट्र सरकार को सबक सिखाना पड़ेगा, और उसके लिए अब ये सेंटर ही कुछ कर पाएगा, क्योंकि हम तो वहाँ के ना वोटर हैं और अब जो इलेक्शन होंगे तब देखा जाएगा। तो माननीय मोदी जी से मेरी ये रिक्वेस्ट और होम मिनिस्टर अमित शाह जी से कि जल्दी से जल्दी वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए, बाकी राज्यों को भी सबक मिलेगा। ये सबक मिलेगा कि भले आप स्टेट में सरकार बना लिए, लेकिन आप कोई वहाँ के तानाशाह नहीं बन गए कि आप जो चाहेंगे वो करेंगे, तो वहाँ पे लग जाना चाहिए। और बाकी जनता से बहुत बहुत शुक्रिया उनका, उन्होंने Sushant Singh राजपूत केस में कम से कम इतना अच्छा इनिशिएटिव लेके और स्टैंड लिया कि पूरा बॉलीवुड हिल गया है और उनको अपनी ज़मीन जो है खिसकती नजर आ गई है। Akshay Kumar जैसे लोग, Shah Rukh Khan, Salman Khan जैसे लोग के चेहरे उतर गए और इनके चेहरे पर अगर देखो तो काटो तो खून नहीं, ऐसा इनका रंग उड़ गया चेहरे का। तो बड़ा अच्छा लगा, ये डर हमें अच्छा लगा। ठीक है
और आप भी एक प्रोड्यूसर हो तो यहाँ पे सवाल ये भी है कि जितने भी बड़े बड़े प्रोड्यूसर थे, Akshay Kumar हो, Karan Johar हो, Salman Khan, सैफ अली खान, ये और ये Farhan Akhtar जैसे लोग जो आर भारत के खिलाफ जो सारे साजिश मान लीजिए एक एजेंडा सा जो चला रहे हैं और जो हाई कोर्ट पहुंच गए हैं, तो ये क्या लगता है कि आर भारत या Times Now के जो और Pradeep Bhandari और Arnab Goswami की आवाज़ को रोक पाएंगे?
नहीं, देखिए, जब जनता किसी के साथ खड़ी होती है, ये हमारा देश इतना बड़ा देश है, 130 करोड़ की आबादी हमारे देश में, जब पूरी, पूरे देश की जनता है, जो आबादी है हमारी, सब एक साथ जब खड़ी हो गई है एक, एक मुहिम के ऊपर, तो उसकी आवाज़ तो कोई नहीं दबा सकता, ना Arnab Goswami जी की, ना आपकी और हमारी, <clears throat> क्योंकि हम इंसाफ मांग रहे हैं। हम किसी को, हम ये नहीं कह रहे कि आप किसी को भी उठाइए बॉलीवुड से फांसी चढ़ा दीजिए। हमने क्या बोला, हमने बोला भाई रिया चक्रवर्ती उसके साथ रिलेशनशिप में थी, हमें ये लगता है कि उसने उसके साथ कुछ गलत करा, तो उसके साथ गलत करा, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और कहीं ना कहीं आप एक चीज़ देखो, इस इन्वेस्टिगेशन में कहीं ना कहीं कुछ ऐसे लूप होल्स हमें देखने को मिले, जैसे कि रिया चक्रवर्ती का जो ड्रग्स का मामला आया, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ बॉलीवुड में हो रही थी, इतना स्मूथली सब नहीं चल रहा था जितना हमें दिखता है। तो इसमें गड़बड़, इसमें कुछ नहीं। और ऊपर से अभी भी सीबीआई का अगर हम देखें, सीबीआई ने ऐसा नहीं बोला कि रिया चक्रवर्ती बेगुनाह है, और जो बेल हो गई है, कई लोग बोल रहे हैं उसको तो बेल हो गई है, वो भी बेल हुई है, वो कोई बरी नहीं हुई है कि उस केस से। बेल का मतलब यह है अब उसकी तारीख पड़ती रहेंगी, वो आके अपनी जवाब देती रहेगी। तो बेल तो बड़े बड़े क्रिमिनल्स को मिल जाती है, इसका मतलब ये नहीं कि वो दोषी साबित हो गया। तो जनता भी निराश ना हो इससे। और यह मुझे तो बड़ी हैरत है, आप देखिए अभी मैं लिस्ट चेक कर रहा था तो उसमें ए टू जेड, चाहे वो धर्मा यशराज फिल्म हो, चाहे धर्मा प्रोडक्शन हो, चाहे रेड चिल्ली हो, अपना शाहरुख खान प्रोडक्शन हाउस हो रेड चिल्ली, अब Salman Khan, अरबाज खान। तो आप एक चीज़ देखिए, ये मेरी उस बात का जवाब है। मेरे से अभी कुछ दिन पहले किसी ने मेरे से क्वेश्चन करा, भाई इसमें खान गैंग बहुत वो चलता है। मैंने इनसे बोला भाई आप खान गैंग पे मत जाइए, ये सब एक हैं, जब इन पे बात आएगी कुछ ही नहीं देखते। और अब मैंने इनसे एक चीज़ और बोली, मैं कहा आप Salman Khan की कुछ मूवीज़ देखिए, वांटेड, दबंग या रे-, रेडी जैसी मूवी देखिए, उसमें कई कैरेक्टर ऐसे हैं वो नॉन मुस्लिम है लेकिन वो हर फिल्म में रहते हैं। मैं कहा इनकी लॉबी में ये हिंदू मुस्लिम नहीं देखते। अभी आप इससे अंदाज लगा लीजिए, अगर हम चौंतीस प्रोडक्शन हाउस देखें इसमें सब एक हो गए हैं।
इसका मतलब कि आप इनको ये सोचते रहिए खान गैंग है, ये भट्ट गैंग है या Karan Johar गैंग है, ये सब एक हैं। जब इनके ऊपर बात आएगी, और ये मैं पहले भी कहता आया हूँ, ये इसलिए एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं ताकि कल को जब हमारे ऊपर बात आए, आज अगर मैं Shah Rukh Khan के गलत में उसका साथ दूंगा तभी तो कल को Shah Rukh Khan मेरे गलत में मेरा साथ देगा। आज अगर मैं उनके साथ नहीं, कल वो कहेंगे कि हम भी तेरे साथ नहीं। इसलिए अब इन्होंने इन्हें चार महीने सोचने में लग गए इनके हाथ गलत हो रहा है। मैं कह रहा हूँ अगर आपके हाथ गलत हो रहा है तो क्या Arnab Goswami या देश की जनता आज आपका खिलाफ बोल रही है कि आज आवाज़ उठा रही है? पिछले चार महीने कंटिन्यू चौबीस घंटे आर भारत पे कैंपेन चल रहा है, बॉयकॉट बॉलीवुड और ये वो, और फेसबुक पर सोशल साइट पे कई ऐसे लोग हैं जो अपना पेज चला रहे हैं और इनके खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। आज इन्हें चार महीने बाद जब समझ आई, जब पहले इन्हें लग रहा था कि शायद ये जो कैंपेन है सिर्फ फेसबुक और ट्विटर की होकर रह जाएगी, लेकिन जब इन्हें सड़क टू का हादसा इन्होंने देखा कि क्या हुआ, इतना बुरा हाल हुआ उसका सड़क टू का, और कई ऐसी मूवीज हैं। अभी अगर हम लक्ष्मी बॉम्ब का देखें, लक्ष्मी बॉम्ब का देखें तो शाहरुख Akshay Kumar ने क्या करा, अपना लाइक डिसलाइक का वो भी हटा दिया है, जो बटन हटा दिया है। तो आप इससे अंदाजा लगाइए दिल में डर कितना है। तो इन्हीं की फिल्म का एक डायलॉग है, लोग वो बहुत बोल रहे हैं, मुझे भी अच्छा लगा, लोग बोल रहे हैं ये डर हमें अच्छा लगा। तो आप एक चीज़ देखिए कि कितना डर बैठ गया इनके दिल में। और मैं तो ये कह रहा हूँ, अगर Akshay Kumar को अभी ये चौंतीस प्रोडक्शन हाउसेज में Akshay Kumar का भी नाम है, अगर Akshay Kumar को आज आके आर भारत के खिलाफ या जनता के खिलाफ ऐसे खड़े होना ही था तो ये चार दिन पहले इन्होंने उतनी जल्दबाजी में वीडियो क्यों बनाई कि भाई मैं बड़े दुखी मन से वीडियो बना रहा हूँ, आपने हमको बनाया। अरे जब आपको पता है हमने ही आपको बनाया तो अब हम आपको नहीं देखना चाह रहे। भाई तीस साल आपको देखा ना, अभी कोई जिंदगी भर का कोई एग्रीमेंट है क्या, लाइफ टाइम कॉन्ट्रैक्ट है क्या कि भाई नहीं अब जब तक आप ताउम्र काम करते रहेंगे हम आपको देखते रहेंगे, ऐसा कोई एग्रीमेंट थोड़ी होता है। तो ये बड़ा इनके आश्चर्य बात है। और मुझे लगता है कोर्ट भी इतने वो नहीं है, कोर्ट, कोर्ट भी अब देखेगी समझेगी चीज़ों को। और इसमें जनता के क्योंकि सेंटिमेंट्स जुड़े हुए हैं, पूरे देश की जनता वो इसमें जुड़ी हुई है। इस जो मुद्दा है सिर्फ आर भारत का मुद्दा नहीं है, ये पूरे देश का मुद्दा है। और हमें कुछ नहीं चाहिए, ना हमें Akshay Kumar से कुछ चाहिए, ना Salman Khan से कुछ चाहिए, ना बॉलीवुड से कुछ चाहिए, हमें बस एक चीज़ चाहिए, इंसाफ। जो भी अगर Sushant Singh राजपूत के साथ क्या हुआ हमें वो बता दो आप लोग, और उसके बाद फिर हम देखेंगे, अगर हमें सही लगे तो, तो आपकी फिल्में फिर देखनी शुरू कर देंगे। हमने कोई हमें आपसे कोई व्यक्तिगत तो दुश्मनी है नहीं, हमें इंसाफ मिल जाए। उसके बाद हाँ, आप कंटेंट भी अच्छा बनाइए। आपने बहुत बेवकूफ़ बना लिया, आपने कुछ भी परोस दिया, हमने खा लिया, जो भी आपका मन करा आपने उल्टा सीधा गंद घोल दिया। और कपिल शर्मा शो को भी जिसे हम फैमिली शो मानते हैं, उसमें भी आप देखें डबल मीनिंग सारे डायलॉग होते हैं, जितनी Public बैठी होती है उसमें औरतों के साथ भी क्या वाहियात मजाक किए जाते हैं। चलिए फिर भी हम उसे ये सोच के कि चलो भाई हर कोई बंदा आजकल इतने डिप्रेशन में रहता है, थोड़ी सी खुश हो लेते हैं हम, तो कोई बात नहीं, हमने इग्नोर करा। लेकिन अब नहीं, कपिल शर्मा शो भी आपको भी फर्श से अर्श तक हमने ही पहुंचाया। आपका पहले क्या हाल था हम जो बहुत जानते हैं, लेकिन आपको बहुत सपोर्ट करा। अब आप भी ये देखिए कि अगर आप जनता के साथ नहीं खड़े हो सकते किसी भी गलत इशू में, आप एक बाइट तक नहीं दे पाए। कई ऐसे इशू हैं हमने देखा है कपिल शर्मा शो में, अगर कोई ऐसे इशू है तो उसमें आके एड में बोलते हैं भाई ये Mumbai में पानी, पानी का बहुत कमी है, पानी को सपोर्ट करो, पानी ना बहाओ, ये मत करो। जब आप इतने बड़े बड़े इश्यूज पे बोल सकते हो तो इसमें अगर एक लाइन बोल देते तो आपको क्या चले जाता। उसके बाद वो छोड़िए, आप Arnab Goswami का आप इतना बेतुकेपन से इतना मजाक बना रहे हैं, इतने घटिया तरह से, वो भी आपने सारी हदें पार कर दी। एक घंटे के एपिसोड में आपने ये समझ ली 20-25 मिनट आपने सिर्फ Arnab Goswami पे ख़राब कर दिए। इसका मतलब इंटेंशनली आपका मकसद ही ये था कि आप उनकी जितनी छीछा लेदर कर सके कर दें। आपने एक बार भी ये नहीं सोचा कि वो जो कैंपेन है जो Arnab Goswami चला रहे हैं वो Arnab Goswami की कैंपेन नहीं है, वो देश की कैंपेन है, पूरा देश उनके साथ खड़ा है। यानी जिस जनता ने आपको बनाया, आपको इतनी समझ नहीं है। मुझे दिख रहा है फेसबुक पे और ट्विटर पे कि पूरा देश इसके लिए, इसके लिए इंसाफ मांग रहा है, आपको नहीं दिख रहा। आपको इत-, आपको इतनी समझ नहीं है कि अगर आप Arnab Goswami का मजाक बनाएं कल को आपका बायकॉट हो सकता है। जब एक एक छोटी छोटी बात पे बॉयकॉट हो रहा है तो आपको यानी डर भी नहीं है, आपको उस जनता का डर नहीं है। आपका बीच में एक शो बंद हो गया था तो हम ही लोगों ने बोला था भाई कपिल शर्मा आप अपना शो वापस लाइए, हम आपको देखना चाहते हैं। और जब आपका शो वापस आया हम लोग खुश हुए कि भाई चलो कपिल शर्मा वापस आ गया। आज आप हमारे साथ नहीं खड़े हो सकते, ऊपर से जो हमारे साथ खड़ा है आप उसका मजाक बना रहे हैं, तो ये अब और नहीं चलेगा, बहुत हो गया। वरना आप अपना बोरिया बिस्तर पैक करें और जहां से आप आए आप वापस जाइए।
सर आप यहाँ पे एक ये भी सवाल है कि जितने भी लोग हैं और ये कह रहे हैं कि Sushant Singh राजपूत को न्याय नहीं मिलना चाहिए या फिर उन्होंने मुद्दे भटकाने की कोशिश की है, तमाम ऐसे लोग हैं और यहाँ पे उन चैनलों के साथ बात भी मैं करना चाहूँगी। अब जैसे कि अगर आर भारत के खिलाफ ये जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं अगर ये हाई कोर्ट जा रहे हैं तो फिर ये बाकी की जो न्यूज़ चैनल है और उनके पत्रकार हैं फिर वो किस बात की खुशी मना रहे हैं?
देखिए वो तो इसलिए खुशी में आ रहे हैं क्योंकि क्या था कि उन्हें इस केस से कोई बेनिफिट नहीं हो रहा था, उन्हें टीआरपी भी उनकी गिर रही थी और वो इसमें बड़े डाउट में हो गए थे। ऐसा दूसरे चैनल को क्या था, वो ना उसकी Sushant Singh के सपोर्ट में दिखा पा रहे थे ना उसके कोई खिलाफ कोई दिखा पा रहे थे। इसलिए नहीं दिखा पा रहे थे क्योंकि अगर सपोर्ट में दिखाएंगे, अगर सपोर्ट में दिखाएंगे तो सब आर भारत देखेंगे, आपको क्यों देखेंगे, और खिलाफ दिखाएंगे तो लोग बायकाट करेंगे, भाई तुम सुशांत के खिलाफ दिखा रहे हो। तो बड़े असमंजस में थे, तो उनके तो लग रहा है जान बची सो लाखों पाए, चलो अच्छा अर्नब तो फंस गया, अब हम अपना दूसरे जो केसेज हैं उस पर अपना फोकस करेंगे। लेकिन देखिए एक चीज़ बड़ी सोचने वाली बात है और ये मैंने बार बार कही है कि सीबीआई, कई लोग मुझे बोल रहे हैं कि भाई अमन भाई अब तो आजकल न्यूज़ चैनल दिखा नहीं रहे हैं, आर भारत भी कम दिखा रहा है, तो कहीं ऐसा तो नहीं केस दब जाएगा। मैंने उन्हें बोला भाई सीबीआई जो है वो न्यूज़ चैनल देख के नहीं चलता है, सीबीआई को इससे मतलब नहीं कि Sushant Singh राजपूत का केस कितने टाइम न्यूज़ पर दिखाया जा रहा है, उनके पास सारे इन्वेस्टिगेशन उनकी हो रही है और वो जो भी फैसला उसका जल्द होगा और वो हमारे पक्ष में होगा, भले ही न्यूज़ चैनल अब इसे दिखाएं या ना दिखाएं, क्योंकि पूरे देश में एक मैसेज जा चुका है कि जनता बैठेगी नहीं जब तक इंसाफ नहीं मिल जाएगा। और बहुत जल्द मुझे उम्मीद है जो भी इसके दोषी हैं, जो भी हैं, भले वो रिया चक्रवर्ती है, ए टू जेड कोई भी है, वो जल्द सलाखों के पीछे होगा। और हम सब जो है अपना सुशांत भाई को खोने का दुख तो कम नहीं होगा, लेकिन एक सेटिस्फैक्शन रहेगी कि भाई चलो हमने एक साथ एकजुटता जो हमने दिखाई, यूनिटी दिखाई, उससे हमें अच्छा नतीजा मिला।
एक लास्ट सवाल कि जितनी भी जनता हमारे साथ खड़ी है, आर भारत के साथ खड़ी है और जो Sushant Singh राजपूत के लिए जस्टिस चाहती है और जिसने इन जो भी चौंतीस प्रोड्यूसर हैं या फिर जिसके अलावा जितने भी जो स्टार बड़े बड़े स्टार हैं आज जिन्हें जमीन पे ला के रख दिया है, उस जनता के लिए क्या एक संदेश देना चाहोगे इस इस वीडियो के माध्यम से?
पहले तो जनता का बहुत बहुत धन्यवाद। आप ये देखें जनता कितनी पावरफुल है कि चौंतीस और सारे नाम ऐसे हैं वो अपने आप में एक से एक धुरंधर नाम है। यानी हम यशराज की बात करें तो वो खुद इतना बड़ा प्रोडक्शन हाउस है, धर्मा प्रोडक्शन देखें, रेड चिली देखें, एक्सेल एंटरटेनमेंट देखें, तो ये सारे अपने आप में धुरंधर हैं। और ये वो प्रोडक्शन हाउस है जब इनकी फिल्म रिलीज होती है तो दूसरा कोई प्रोडक्शन हाउस रिलीज भी नहीं करता, क्योंकि सारे थिएटर ये ले लेते हैं, पाँच पाँच हज़ार थिएटर। अगर इन सबको एक साथ चौंतीस प्रोड्यूसर्स को आके ये कहना पड़ गया, इसका मतलब कि इनके दिल में डर बैठ गया है। अब इन्हें ये लग रहा है कि कोर्ट हमें इंसाफ दे। मैंने आपसे एक बात बोली, कोर्ट आपको ये तो इंसाफ दे सकता है कि भाई न्यूज़ चैनल को हो सकता है इतनी गाइडलाइन दे दे कि भाई आप इस तरह से सबको क्रिमिनल के तौर पे पेश ना करें, वो ठीक है। लेकिन मैंने बोला भाई कोर्ट ये जनता से ये थोड़ी कह सकता है कि आपको Akshay Kumar की फिल्म देखनी पड़ेगी, आपको Shah Rukh Khan की फिल्म देखनी पड़ेगी, वो तो हमारी मर्जी है। अब Bigg Boss आ रहा है, भाई कोई ये कौन कहेगा कि मुझे Bigg Boss देखो देखो। मेरी खुद की बहुत अच्छी दोस्त, मैं आपको बताऊं, जैस्मिन भसीन दस साल से मेरी दोस्त है, मुझे उसकी पूरी पीआर देखनी थी, लेकिन जब से ये माहौल चला मैंने उसका बॉयकॉट कर दिया। उल्टा पीआर तो छोड़ो, मैं लोगों को मना कर रहा हूं कि मत देखो। यानी आप देखें सैक्रिफाइस, जब हमें इंसाफ चाहिए होता है, जस्टिस चाहिए होता है, उसके लिए हम अपने रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप और फैमिली भी साइड में कर देते हैं। तो अगर मैं अपने दस साल की दोस्ती को भी साइड में रख के और बॉयकॉट कर सकता हूं बॉलीवुड का, तो दूसरी जनता क्यों नहीं कर सकती? और वैसे भी उसमें है क्या, गंद परोसा जाता है, तो वो हमने पहले से भी देखा है। तो मेरी जनता से यही अपील है, जब मैं बॉयकॉट कर सकता हूं तो आपको भी बॉयकॉट करना चाहिए, और पूरे सिर्फ इसको भी नहीं, Bigg Boss को भी नहीं, कपिल शर्मा शो को भी और KBC को भी, क्योंकि ये डर हमें अच्छा लगा। और ये सब कह रहे हैं आज चौंतीस प्रोड्यूसर्स आए तो मुझे लग रहा है कि चौंतीस नहीं बल्कि चौंसठ होने चाहिए। तो आप थोड़ा सा बॉयकॉट और करो, ये लिस्ट थोड़ी लंबी हो जाएगी तो अच्छा रहेगा।
सर एक और सवाल मेरा कि जितनी भी, जैसे कि अब जितनी भी नाकामी रही है महाराष्ट्र सरकार की, उद्धव सरकार की, आज आपने देखा था कि पावर कट हो चुकी, Sushant Singh राजपूत का भी आपने जिक्र किया, दिशा सालियान का किया, तो लोगों की बात हमने अगर कर रहे हैं तो लोग यहाँ पर यह भी कह रहे हैं कि उद्धव ठाकरे को इस्तीफा दे देना चाहिए।
हाँ बिल्कुल, आप एक चीज़ देखिए, पहले तो आपको एक चीज़ सोचनी पड़ेगी, जब जनता ने बोला सीबीआई जांच होनी चाहिए, सीबीआई जांच होनी चाहिए, तो Mumbai पुलिस ने क्या करा, दिशा सालियान का सारा डेटा डिलीट कर दिया, और वो भी ऐसे डिलीट करा कि रिकवर ना हो पाए, क्योंकि Mumbai पुलिस ये समझ गई थी कि आज नहीं तो कल इसमें सीबीआई आ जाएगी। जिस तरह से वो अपील, वो अपील की जा रही थी, हैशटैग चल रहे थे, तो उन्होंने इसलिए डिलीट कर दिया कि सीबीआई जो है रिकवर भी ना कर पाए वो डेटा। तो आप ये देखिए प्लानिंग कितनी इनकी तगड़ी थी कि कोई इसमें आगे भी सीबीआई भी ना आए, और इसलिए सीबीआई को दिक्कत भी हो रही है। अब रही बात उद्धव ठाकरे की, तो आप एक चीज़ देखें कि ये इतने बड़े पॉलिटिशियन समझ रहे हैं अपने आप को, जबकि कुछ भी नहीं है। इन्हें ये नहीं पता कि जितनी हरकतें करना है इन्हें बहुत जल्दी वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लग भी जाएगा, और सेंटर में इतनी पावर है। अगर हम मा-, माननीय अपने आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात करें तो क्या ही उन्होंने ऐसे कड़े फैसले ले, ले दिए कि पूरी जनता जो है एकदम से पैरों के नीचे ज़मीन निकल जाती है। तो किसी भी दिन हो सकता है कि आपको देखने को मिले, अभी थोड़ा सा इलेक्शन भी चल रहा है तो उसमें भी कुछ चीज़ें बैठकें चल रही हैं। ये उद्धव ठाकरे को ये नहीं पता कि वो जितने अपने आप को समझ रहे हैं कि पानी में रह के मगरमच्छ से बैर नहीं किया जाता, वो इस तरह की इस माइंड सेट रखते हैं। किसी भी दिन हमें देखने को मिल सकता है। तो महाराष्ट्र की जनता से मेरी अपील है कि आगे चल के आप थोड़ा सा ये देखें कि आप वोट दे किसे रहे हैं। ये, ये सब नौ सिक्की हैं, ये सब गुंडे हैं, ये कोई नेता नहीं है। आप एक चीज़ सोचें, जो इनको जो तोड़ तोड़ फोड़ पे बिलीव करते हो, अगर इनके खिलाफ कोई आवाज़ उठा दे तो ये उसके घर तोड़वा देते हैं, ऑफिस तो है ना, तानाशाही कर रहे हैं। तो ये कोई डेमोक्रेसी में अगर ऐसे लीडर अगर हम उनको सीट पे बिठा देंगे तो ये तो बड़े हानिकारक हैं आपके लिए भी हमारे लिए भी, और ये किसी के भी नहीं है।
आप ये मत सोचिए कि हम कोई Delhi से गए में तो ये हमारा घर तोड़ रहे हैं, ऑफिस तोड़ रहे हैं। आप ये देखें कि वहाँ पे खुलेआम सड़कों पे मार रहे हैं, ये सैनिकों को भी नहीं छोड़ रहा है, ये युवा को भी नहीं छोड़ रहा है, ये सेलिब्रिटीज़ को भी नहीं छोड़ रहा है। और ये भी डर है। आप एक चीज़ सोचिए, अभी हम बॉलीवुड से ही अपील कर रहे थे कि भाई Akshay Kumar क्यों नहीं बोल रहा है, Shah Rukh Khan क्यों नहीं बोल रहा है, या Aamir Khan क्यों नहीं बोल रहा है। आप ये देखने वाली बात ये बोलने कैसे हैं? एक इंसान जो बोल रहा है उसका तो ऑफिस तोड़ दिया जाता है, 2 करोड़ रुपए का उनका लॉस हो गया, अभी तक बेचारी कोर्ट में लड़ रही है, उनकी अभी सुनवाई नहीं हुई है, तो 2 करोड़ की भरपाई कौन करेगा? तो क्या होता है कि उन्हें पता है भाई जब कंगना बोली उसके साथ ऐसा हुआ तो कल को हमारे साथ भी ऐसा हुआ, तो किसी के सगे नहीं है। तो क्या बात डर में भी ऐसा हो जाता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये तो बच्चे हैं बेचारे बॉलीवुड, बॉलीवुड वाले तो आर्टिस्ट हैं, ये तो दिहाड़ी मजदूर हैं, अपना काम करते हैं, कमाते हैं, खाते हैं। हमें इनको उद्धव ठाकरे को सबक सिखाना पड़ेगा, महाराष्ट्र सरकार को सबक सिखाना पड़ेगा, और उसके लिए अब ये सेंटर ही कुछ कर पाएगा, क्योंकि हम तो वहाँ के ना वोटर हैं और अब जो इलेक्शन होंगे तब देखा जाएगा। तो माननीय मोदी जी से मेरी ये रिक्वेस्ट और होम मिनिस्टर अमित शाह जी से कि जल्दी से जल्दी वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए, बाकी राज्यों को भी सबक मिलेगा। ये सबक मिलेगा कि भले आप स्टेट में सरकार बना लिए, लेकिन आप कोई वहाँ के तानाशाह नहीं बन गए कि आप जो चाहेंगे वो करेंगे। तो वहाँ पे लग जाना चाहिए। और बाकी जनता से बहुत बहुत शुक्रिया उनका, उन्होंने Sushant Singh राजपूत केस में कम से कम इतना अच्छा इनिशिएटिव लेके और स्टैंड लिया कि पूरा बॉलीवुड हिल गया है और उनको अपनी ज़मीन जो है खिसकती नजर आ गई है। Akshay Kumar जैसे लोग, Shah Rukh Khan, Salman Khan जैसे लोग के चेहरे उतर गए हैं और इनके चेहरे पर अगर देखो तो काटो तो खून नहीं, ऐसा इनका रंग उड़ गया चेहरे का। तो बड़ा अच्छा लगा, ये डर हमें अच्छा लगा।